एक वैज्ञानिक थे कार्ल लैंडस्टीनर, उन्होंने सबसे पहली बार बताया कि सभी मनुष्य का ब्लड एक समान नहीं होता है, अलग-अलग मनुष्य के ब्लड में कुछ ना कुछ अंतर होता है। और उन्होंने ही ह्यूमन Blood Group या ABO blood group system का खोज किया था। तो ह्यूमन Blood Group या ABO blood group का खोज किसने किया? खोज किसने किया था? कार्ल लैंडस्टीनर ने। कार्ल लैंडस्टीनर ने ह्यूमन Blood Group का खोज किया था। इन्होंने बताया, जांचा परखा बताया कि हमारे ब्लड में जो आरबीसी होता है, हमारे ब्लड में जो आरबीसी होता है, हमारे ब्लड में जो आरबीसी होता है, रेड ब्लड सेल, हमारे ब्लड में जो आरबीसी होता है, उसके बाहरी सतह पर, आरबीसी के बाहरी सतह पर कुछ खास शुगर यानी कुछ खास प्रकार का कार्बोहाइड्रेट चिपका रहता है। आरबीसी के बाहरी सतह पर कुछ खास प्रकार का शुगर चिपका रहता है और इस शुगर को कहते हैं एंटीजन। इस शुगर को क्या कहते हैं? एंटीजन कहते हैं। ध्यान से सुनिएगा, कार्ल लैंडस्टीनर साहब ने सबसे पहली बार बताया कि हमारे ब्लड में जो लाल रंग का सेल होता है ना, हमारे ब्लड में टोटल तीन तरह का सेल होता है। रेड कलर का होगा तो बोलेंगे आरबीसी, व्हाइट और बड़े साइज का होगा तो बोलेंगे डब्ल्यूबीसी, व्हाइट और छोटे साइज का होगा तो बोलेंगे प्लेटलेट्स। तीन तरह का ब्लड सेल्स होता है। तो बताया कि हमारे ब्लड में जो रेड कलर का सेल होता है आरबीसी, उस आरबीसी के सरफेस पर, सतह पर कुछ खास प्रकार का शुगर होता है, कुछ खास प्रकार का शुगर होता है, यानी कि कार्बोहाइड्रेट, पॉलीसेकेराइड वाला कार्बोहाइड्रेट होता है, जिसको एंटीजन कहते हैं। और ये एंटीजन दो तरह का होता है, ये एंटीजन दो प्रकार का होता है। एक होता है एंटीजन ए और एक होता है एंटीजन बी। एक होता है एंटीजन बी, ठीक है। और चार कंडीशन ध्यान रखिएगा, चार कंडीशन। कोई व्यक्ति ऐसा हो सकता है, ठीक है, कोई व्यक्ति ऐसा हो सकता है जिसके आरबीसी में, कोई व्यक्ति ऐसा हो सकता है जिसके आरबीसी पर केवल एंटीजन ए चिपका हो, केवल क्या हो, एंटीजन ए चिपका हो, सिर्फ एंटीजन ए।
कोई दूसरा व्यक्ति हो सकता है जिसके आरबीसी पर केवल एंटीजन बी चिपका हो, सिर्फ एंटीजन बी चिपका हो। कोई तीसरा व्यक्ति हो सकता है जिसके आरबीसी पर एंटीजन ए और बी दोनों चिपका हो, एंटीजन ए और बी दोनों चिपका हो। और कोई चौथा व्यक्ति हो सकता है जिसके आरबीसी पर कोई भी एंटीजन चिपका हुआ ना हो, एंटीजन होगा ही नहीं, खाली। Blood group ओ वाला जो व्यक्ति होता है ना, उसके आरबीसी पर एंटीजन नहीं होता है, और यही एंटीजन Blood Group का निर्धारण करता है, ठीक है ना। अगर किसी व्यक्ति के आरबीसी पर केवल एंटीजन ए है, सिर्फ एंटीजन ए, तो उसके Blood Group को ए Blood Group कहते हैं, ठीक है। अगर किसी के आरबीसी पर केवल एंटीजन बी है तो उसके Blood Group को बी Blood Group कहेंगे। किसी के आरबीसी पर एंटीजन ए और बी दोनों रहेगा तो उसके Blood Group को एबी Blood Group कहा जाता है। और किसी के आरबीसी पर कोई भी एंटीजन नहीं होगा तो उसके Blood Group को कोई एंटीजन है ही नहीं, तो नहीं है तो जीरो जीरो यानी कि ओ, Blood Group ओ कहते हैं, है ना। तो आरबीसी के सतह पर ये एंटीजन मौजूद रहता है जो दो तरह का हो सकता है, एंटीजन ए और बी। और ये चार कंडीशन पर हम बोले कि ध्यान रखना है। एक टेबल बना देंगे किस Blood Group के व्यक्ति में कौन सा ब्लड एंटीजन होगा, कौन सा एंटीबॉडी होगा। अभी एंटीबॉडी के बारे में बता रहे हैं, कौन किसको ब्लड दे सकता है, कौन किसे ब्लड ले सकता है, सब बात पर चर्चा कर देंगे। और बताया कि ब्लड का जो प्लाज्मा होता है, ब्लड में एक पीला रंग का लिक्विड होता है जिसको कहते हैं ब्लड प्लाज्मा। पीला रंग का लिक्विड होता है जिसको क्या कहते हैं? ब्लड प्लाज्मा। इसको कहते हैं ब्लड प्लाज्मा। इस पीला रंग के लिक्विड को क्या बोलेंगे? Blood plasma. तो लैंडस्टीनर ने बताया कि ब्लड प्लाज्मा में भी कुछ खास प्रोटीन पाया जाता है। ब्लड प्लाज्मा में भी कुछ खास प्रोटीन पाया जाता है और ब्लड प्लाज्मा में ये जो प्रोटीन होता है, इस प्रोटीन को कहते हैं एंटीबॉडी। क्या कहते हैं? एंटीबॉडी। ये क्या है? प्रोटीन है, है ना, प्रोटीन है। लैंडस्टीनर ने कहा कि ब्लड का जो प्लाज्मा होता है, लिक्विड कंपोनेंट जो होता है ब्लड का, उसमें कोई भी कुछ प्रोटीन पाया जाता है जिसको कहते हैं एंटीबॉडी। और ये एंटीबॉडी भी दो तरह का होता है, एक होता है एंटीबॉडी छोटी ए और एक होता है एंटीबॉडी एंटीबॉडी छोटी बी। याद रखिएगा एंटीजन के दोनों टाइप को कैपिटल ए और कैपिटल बी से दर्शाते हैं, एंटीबॉडी के दोनों टाइप को स्मॉल ए स्मॉल बी से दर्शाते हैं। और यहां भी चार कंडीशन हो सकता है, यहां भी चार कंडीशन हो सकता है। कौन कौन सा कंडीशन? किसी व्यक्ति के ब्लड प्लाज्मा में केवल एंटीजन ए हो सकता है, किसी और व्यक्ति के ब्लड प्लाज्मा में केवल एंटीजन बी हो सकता है, किसी व्यक्ति के प्लाज्मा में एंटीजन ए और बी दोनों हो सकता है, और किसी व्यक्ति के प्लाज्मा में कोई भी एंटीबॉडी नहीं हो सकता है। सेम एंटीजन के जैसा चार कंडीशन। अब हम एक टेबल बना देते हैं, उस टेबल से बहुत कुछ क्लियर हो जाएगा। इसी एंटीजन और एंटीबॉडी के आधार पर मनुष्य के ब्लड को चार भागों में बांटा गया है, है ना। इसी एंटीजन और एंटीबॉडी के आधार पर मनुष्य के ब्लड को चार ग्रुप में बांटा गया है, और ये कहलाता है, ये कहलाता है, ये जो है ना, ये कहलाता है चार तरह का Blood Group. तो हम टेबल बनाते हैं, टेबल बनाते हैं। अब हम लोग इसको जरा सा भरते हैं, ठीक है ना। एक तरफ लिखते हैं Blood Group, एक तरफ लिखते हैं Blood Group, एक तरफ लिखते हैं उसमें कौन सा एंटीजन होगा आरबीसी पर, कौन सा एंटीबॉडी होगा, कौन सा एंटीबॉडी होगा। हमारा कॉलम ये थोड़ा सा एक और कॉलम बढ़ाना पड़ेगा। तो हम लोग कॉलम को पूरा करते हैं। एक तरफ लिखते हैं कि वो ब्लड ले सकता है किससे किससे, ब्लड ले सकता है किससे किससे, और एक तरफ लिखते हैं ब्लड दे सकता है किसको किसको, ब्लड दे सकता है किसको किसको, ठीक है। याद रखिएगा Blood Group ए वाला जो व्यक्ति होता है, blood group A, blood group A वाला जो व्यक्ति होगा उसके आरबीसी पर एंटीजन ए होता है और ब्लड के प्लाज्मा में एंटीबॉडी बी होता है। जो Blood Group बी वाला व्यक्ति है, Blood Group बी वाला जो व्यक्ति है उसके आरबीसी पर एंटीजन बी होगा और ब्लड प्लाज्मा में एंटीबॉडी उल्टा होता है, बी का उल्टा हो गया ए।
याद रखिएगा, एंटीजन और एंटीबॉडी एक व्यक्ति में सेम प्रकार का नहीं हो सकता है। सेम प्रकार का यदि रहेगा तो ब्लड का आरबीसी आपस में चिपक करके खून को थक्का बना देगा, जिसके कारण व्यक्ति की मृत्यु भी हो सकती है। विपरीत होता है, विपरीत, अपोजिट। अगर एंटीजन ए है तो एंटीबॉडी बी होगा, अगर एंटीजन बी है तो एंटीबॉडी ए होगा, उल्टा। और यह भी याद रखिएगा कि एक व्यक्ति में, अच्छा एंटीजन जैसे दो प्रकार का बताए, antigen A antigen B, antibody भी कितने प्रकार का, दो प्रकार का, एंटीबॉडी ए और एंटीबॉडी बी। तो कुल मिलाकर एंटीजन दो तरह का, एंटीबॉडी दो तरह का, कुल हो गया चार। इस चार में से कोई दो ही एक व्यक्ति में रहता है, इस चार में से कोई दो ही एक व्यक्ति में रहेगा। जैसे ब्लड ग्रुप ए वाले व्यक्ति में एक एंटीजन हो गया ए और एक एंटीबॉडी हो गया बी, दो ही तो है। ब्लड ग्रुप बी वाले व्यक्ति में एंटीजन हो गया बी, एंटीबॉडी हो गया ए, यहां भी दो है। अब ब्लड ग्रुप ए बी वाला व्यक्ति, ब्लड ग्रुप ए बी वाले व्यक्ति में एंटीजन ए भी होता है और बी भी होता है। ब्लड ग्रुप ए बी वाले व्यक्ति में एंटीजन ए भी होगा और एंटीजन बी भी होगा, दोनों होगा। और जब एंटीजन दोनों तरह का है तो प्लाज्मा में एंटीबॉडी नहीं होगा, एब्सेंट, एंटीबॉडी एब्सेंट। जैसा कि हम बोले कि चार चीज में से कोई दो ही एक व्यक्ति में होगा, जब दोनों तरह का एंटीजन ही हो गया तो एंटीबॉडी होगा नहीं। अब एंटीबॉडी अगर कुछ भी होगा तो फिर तीन या चार हो जाएगा ना टोटल, दो ही चीज रहता है। और ब्लड ग्रुप ओ में, ब्लड ग्रुप ओ वाला जो व्यक्ति होगा उसमें एंटीजन एब्सेंट होता है, एंटीजन नहीं होता है। और जब एंटीजन नहीं है तो प्लाज्मा में एंटीबॉडी क्या होगा, दो तो पुराना है ना, दो तो पुराना पड़ेगा। जब एंटीजन नहीं है तो प्लाज्मा में एंटीबॉडी ए एंड बी दोनों होगा। क्या इतना बात समझ में आया? यानी कि आरबीसी पर यदि एंटीजन ए है तो ब्लड ग्रुप ए कहलाएगा, आरबीसी पर एंटीजन बी है तो ब्लड ग्रुप बी कहलाएगा, आरबीसी पर एंटीजन ए और बी दोनों चिपका हुआ है ब्लड ग्रुप ए बी कहलाएगा, आरबीसी पर एंटीजन एब्सेंट है तो ब्लड ग्रुप ओ कहलाएगा। ठीक है, अब ब्लड जब डोनेट करने की बारी आती है, जब एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को ब्लड देता है या फिर दूसरे से ब्लड लेता है, तो वहां ध्यान रखा जाता है कि सेम टाइप का ब्लड ग्रुप अगर है तो ब्लड को इधर उधर एक्सचेंज किया जा सकता है, ट्रांसफर किया जा सकता है। लेकिन अगर ब्लड ग्रुप मैच नहीं कर रहा है तो वहां कुछ नियम को ध्यान में रख करके ट्रांसफर किया जा सकता है। क्या नियम को ध्यान में रखना है? तो नियम यही है कि ब्लड ग्रुप ओ वाला जो व्यक्ति होता है, Blood group O वाला जो व्यक्ति होता है, ठीक है, Blood group ओ वाला व्यक्ति, इसके आरबीसी पर कोई भी एंटीजन नहीं है और एंटीजन नहीं रहने के कारण ये सबको अपना ब्लड दे सकता है। Blood group ओ वाले व्यक्ति में एंटीजन एब्सेंट है, इसके कारण ये अपना खून सबको दे सकता है और सबको ही इससे खून ले भी सकता है। इसलिए Blood group ओ वाले व्यक्ति को कहा जाता है यूनिवर्सल डोनर। इसको बोलते हैं यूनिवर्सल डोनर। हिंदी में कहते हैं सार्वत्रिक दाता, सार्वत्रिक दाता, सार्वत्रिक दाता, सबको खून देने वाला, ये सबको खून देता है, ठीक है, सबको खून देता है, सार्वत्रिक दाता। और Blood group एबी वाला व्यक्ति, Blood group एबी वाला जो व्यक्ति है, चूंकि Blood group एबी वाले व्यक्ति में एंटीबॉडी एब्सेंट है, एंटीबॉडी इसमें एब्सेंट है, इसलिए यह सबसे खून ले सकता है। Blood group एबी वाले व्यक्ति में एंटीबॉडी क्या है, एब्सेंट, इसलिए सबसे खून ले सकता है। आज सब चूंकि सबसे खून ले सकता है इसलिए यह कहलाता है यूनिवर्सल एक्सेप्टर, यूनिवर्सल एक्सेप्टर कहलाता है, सार्वत्रिक ग्राही, सार्वत्रिक ग्राही कहलाता है, सबसे खून ग्रहण करने वाला, और सब कोई एबी वाले व्यक्ति को खून दे सकता है, ठीक है। अब इस चीज को अगर हम ध्यान में रखें कि Blood group ओ वाला व्यक्ति सबको खून दे सकता है और सब कोई Blood group ओ वाले व्यक्ति से खून ले सकता है, और Blood group एबी वाला व्यक्ति सबसे खून ले सकता है और सब कोई Blood group एबी वाले व्यक्ति को अपना खून दे सकता है, तो हम ये टेबल को भर पाएंगे। हम इस टेबल को आराम से भर लेंगे। जैसे Blood group ए वाला व्यक्ति ब्लड ले सकता है किससे, ए वाले व्यक्ति से ले सकता है, और किससे लेगा, ओ वाले व्यक्ति से लेगा, क्योंकि ओ वाला व्यक्ति सबको अपना खून दे सकता है। ओ वाला व्यक्ति तो यूनिवर्सल डोनर है, सबको खून दे सकता है, तो ये ओ वाला व्यक्ति ए को भी दे देगा, ठीक है। और Blood group ए का व्यक्ति खून दे सकता है किसको, एक तो ए को देगा अपने टाइप का, और दूसरा ए बी को देगा, क्योंकि ए बी यूनिवर्सल एक्सेप्टर है, ये सबसे खून ले सकता है और सबको ही ए बी वाले व्यक्ति को खून दे सकता है, इसलिए ए Blood group का व्यक्ति ए को खून दे सकता है और ए बी को भी खून दे सकता है। Blood group बी वाला व्यक्ति ब्लड ले सकता है किससे, बी से तो ले ही लेगा और ओ से भी ले लेगा, और देगा किसको, बी को देगा, और किसको देगा, ए बी को देगा। Blood group एबी वाला व्यक्ति ब्लड ले सकता किससे, ये तो यूनिवर्सल एक्सेप्टर है ना, ये सबसे खून ले सकता है, यह ए से खून ले सकता है, बी से खून ले सकता है, ए बी से ले सकता है, ओ से ले सकता है, यानी कि ऑल सबसे खून ले सकता है, लेकिन देगा सिर्फ किसको, ए बी वाले व्यक्ति को।
क्या समझ में आ रहा है? और ओ Blood Group का व्यक्ति ब्लड ले सकता है सिर्फ ओ वाले से, लेकिन दे सकता है ये सबको, चूंकि ये यूनिवर्सल डोनर है। Blood group ओ वाला व्यक्ति यूनिवर्सल डोनर है, सबको खून दे पाएगा। यह ए को दे देगा, बी को दे देगा, ए बी को दे देगा और ओ को भी दे देगा, यानी कि ऑल सबको दे सकता है। क्या इतना क्लियर है? इसमें बहुत तरह का कंफ्यूजन होता है कि कैसे दे सकता है, कोई कैसे ले सकता है, है ना, कि Blood Group ओ वाला व्यक्ति आखिर सबको खून क्यों दे सकता है, एंटीजन नहीं है तो, अब एंटीजन नहीं, नहीं हो तो इसका क्यों दे सकता है, आखिर एंटीजन नहीं तो आखिर क्या हो जाएगा, क्यों नहीं होगा दिक्कत। कई तरह का समस्या आता है, समझने में दिक्कत होती है, लेकिन हम बस थोड़ा सा ही चर्चा करेंगे, थोड़ा सा चर्चा करेंगे। यहां लिख देते हैं साइड में, जब भी ब्लड डोनेट करने का समय आता है तो एक होता है डोनर और एक होता है एक्सेप्टर। डोनर अपना खून देता है किसको? एक्सेप्टर को। तो डोनर का चेक किया जाता है एंटीजन, डोनर का चेक करना होता है क्या? एंटीजन। और एक्सेप्टर का चेक करना होता है एंटीबॉडी, एंटीबॉडी। और इस बात का ध्यान रखा जाता है कि एक्सेप्टर के शरीर में जैसा एंटीबॉडी है वैसा एंटीजन उसके शरीर में ना आए। एक्सेप्टर के शरीर में कोई भी व्यक्ति है, हम थोड़ा सा यहां पर लिखते हैं कुछ और, इसको थोड़ा सा ऊपर उठा के हम थोड़ा सा और कुछ समझाने का कोशिश करते हैं। हम्म, थोड़ा सा छोटा कर देते हैं इसको। हम्म, देखिए, डोनर का एंटीजन चेक किया जाता है, एक्सेप्टर का एंटीबॉडी चेक किया जाता है, और इस बात का ध्यान रखते हैं कि जो एक्सेप्टर इसके शरीर में जैसा एंटीबॉडी होगा वैसा एंटीजन इसके शरीर में आना नहीं चाहिए। यानी अगर एक्सेप्टर में एंटीबॉडी है ए तो उसको एंटीजन ए वाला खून नहीं चढ़ाना है। अगर एक्सेप्टर में एंटीबॉडी है बी तो इसको एंटीजन बी वाला खून नहीं चढ़ाना है, सेम सेम टाइप का नहीं चढ़ाना है। और अगर एक्सेप्टर में एंटीबॉडी है ए तो इसको हम एंटीजन बी वाला खून चढ़ा सकते हैं।
और अगर एक्सेप्टर में एंटीबॉडी है बी तो उसको मैं एंटीजन ए वाला खून चढ़ा सकते हैं। यही चीज को ध्यान में रखा जाता है। जब भी ब्लड डोनेट किया जाएगा तो डोनर व्यक्ति का एंटीजन चेक किया जाता है, एक्सेप्टर व्यक्ति का एंटीबॉडी चेक किया जाता है, और इस बात का ध्यान रखा जाता है कि एक्सेप्टर के शरीर में जैसा एंटीबॉडी पहले से है उसको उसके जैसा एंटीजन यानी संगत एंटीजन, एंटीबॉडी का संगत एंटीजन एक्सेप्टर के शरीर में ना पहुंचे। अगर संगत पहुंच जाएगा, जिसमें हम क्रॉस लगा दिए, क्रॉस संगत ए ए बी बी संगत, तो ऐसे कंडीशन में लिए गए ब्लड का आरबीसी एक्सेप्टर के शरीर में आपस में चिपक जाएगा, खून को थक्का बना देगा, जिसके कारण एक्सेप्टर की मृत्यु भी हो सकती है। जो लिया हुआ खून होता है, जैसे डोनर एक बोतल ब्लड यानी कि 300 ml ब्लड एक्सेप्टर को दे दिया और इसके शरीर में सेट नहीं किया, तो जो लिया गया ब्लड है उसमें जो आरबीसी होगा वो आरबीसी आपस में चिपक करके खून को बना देगा थक्का। अब थक्का खून नस के अंदर में जम जाएगा, जाम लगा देगा, खून थक्का खून बह नहीं सकता है। तो जब खून बहेगा नहीं तो ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट नहीं होगा, कार्बन डाइऑक्साइड का ट्रांसपोर्ट नहीं होगा, जिसके कारण हमारे शरीर की कोशिकाओं में ऑक्सीजन की आपूर्ति नहीं हो पाएगी, जिसके कारण दम घुटने लगेगा और जान भी जा सकती है। अगर सही समय पर इलाज नहीं किया जाए, ऐसे कंडीशन में अगर गलत प्रकार का ब्लड चढ़ जाए तो क्लॉट बस्टर नाम का दवाई होता है, उस दवाई का यूज किया जाता है तो थक्का खून को वो काट के हटा देता है, है ना। तो इस चीज को ध्यान में रखिएगा कि एक्सेप्टर के शरीर में जैसा एंटीबॉडी रहता है उसका संगत एंटीजन वाला खून एक्सेप्टर को चढ़ाया नहीं जाएगा। अगर एक्सेप्टर में एंटीबॉडी ए है तो उसको कौन सा खून चढ़ाएंगे, एंटीजन बी वाला खून चढ़ाएंगे। एक्सेप्टर का एंटीबॉडी अगर बी है तो उसको कौन सा खून चढ़ाएंगे, एंटीजन ए वाला खून चढ़ाएंगे, जिसमें टिक का निशान है ऐसा खून चढ़ा सकते हैं, जिसमें क्रॉस लग गया यानी कि ऐसा खून नहीं चढ़ा सकते हैं। इसी नियम को ध्यान में रखा जाता है। क्या ये Blood Group इतना समझ में आया? आ गया। ऐसे तो पॉजिटिव निगेटिव पढ़ने के लिए है नहीं, लेकिन हम थोड़ा सा बताएंगे। पॉजिटिव निगेटिव नहीं है पढ़ने के लिए, लेकिन हम थोड़ा सा बताएंगे। अब क्या है कि आरबीसी के सतह पर, यह है आरबीसी, आरबीसी, आरबीसी के सतह पर, आरबीसी के सतह पर और भी कुछ खास प्रकार का प्रोटीन चिपका रहता है। एक तो एंटीजन रहता है, और अभी एंटीजन अब की बात नहीं कर रहे हैं, अब हम दूसरे की बात कर रहे हैं, जिसको कहते हैं Rh factor, जिसको कहते हैं Rh factor.
आरबीसी के सतह पर 80% व्यक्ति ऐसा होगा जिसके आरबीसी के सतह पर एंटीजन के अलावे एक और प्रोटीन चिपका रहता है जिसको कहते हैं Rh factor. तो जिस व्यक्ति में Rh factor प्रेजेंट रहेगा, जिस व्यक्ति में Rh factor प्रेजेंट रहता है, जिस व्यक्ति में Rh factor प्रेजेंट रहता है, Rh factor क्या है, प्रेजेंट है, इसके Blood Group को हम कहते हैं पॉजिटिव, पॉजिटिव Blood Group, लिखते हैं शॉर्ट में इसको Rh प्लस। और अगर Rh factor एब्सेंट है, एब्सेंट है तो इसके Blood Group को कहते हैं निगेटिव, इसके Blood Group को कहते हैं क्या, निगेटिव, और लिखते हैं उसको Rh माइनस। 80% व्यक्ति का Blood Group पॉजिटिव होता है और करीब करीब 20% व्यक्ति का Blood Group नेगेटिव होता है। आरबीसी के सतह पर एक एंटीजन तो होता ही है ना, अभी एंटीजन के अलावे एक और प्रोटीन चिपका होता है जिसको कहते हैं Rh factor. अगर Rh factor है, प्रेजेंट है, तो उसका Blood Group क्या कहलाएगा, पॉजिटिव कहलाएगा, Rh प्लस कहलाएगा। और अगर Rh factor एब्सेंट है, उसके Blood Group को क्या बोलेंगे, निगेटिव बोलेंगे। ठीक है, बीस अस्सी प्रतिशत व्यक्ति का Blood Group पॉजिटिव होता है और 20% व्यक्ति का निगेटिव होता है। अब जैसे किसी व्यक्ति का Blood Group है, जैसे किसी व्यक्ति का जो आरबीसी उस पर एंटीजन ए है, एंटीजन ए और Rh factor भी है, एक एंटीजन ए है, Rh factor भी है, है ना। थोड़ा थोड़ा लिखें क्या, किसी व्यक्ति का Blood Group है ए पॉजिटिव, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यही है कि उसके आरबीसी पर एंटीजन ए प्रेजेंट होगा और आरएच भी प्रेजेंट होगा। ठीक है, किसी व्यक्ति का Blood Group है ए निगेटिव, इसका मतलब है उसमें एंटीजन ए प्रेजेंट होगा और उसमें आरएच एब्सेंट होगा, नहीं होगा। किसी व्यक्ति का Blood Group है बी पॉजिटिव, इसका मतलब है उसमें एंटीजन क्या होगा, एंटीजन बी होगा और Rh factor होगा। किसी का Blood Group है बी निगेटिव, इसका मतलब है उसमें एंटीजन बी होगा और आरएच नहीं होगा। किसी का Blood Group है जैसे ओ नेगेटिव, ओ नेगेटिव, इसका मतलब है इस पर एंटीजन नहीं होगा, जो ओ है तो एंटीजन होता नहीं है, और निगेटिव है तो इस पर आरएच भी नहीं होगा। उम्मीद करते हैं कि यह बात समझ में आया होगा। एंटीजन के आधार पर Blood Group का निर्धारण कर देते हैं और आरएच होने या नहीं होने के आधार पर हम पॉजिटिव निगेटिव की बात करते हैं। ठीक है, अब एक बात और ध्यान में रखना है कि जो पॉजिटिव Blood Group का व्यक्ति होता है, ठीक है, ये अपना ब्लड पॉजिटिव वाले व्यक्ति को दे सकता है, और, और जो निगेटिव Blood Group का व्यक्ति होता है यह अपना ब्लड निगेटिव वाले को भी दे सकता है, साथ ही साथ ये पॉजिटिव वाले को भी दे सकता है। देखिए, जिसका Blood Group पॉजिटिव में है वो अपना खून पॉजिटिव वाले को ही देगा, और जिसका Blood Group निगेटिव में है वो अपना ब्लड निगेटिव वाले को भी देगा, साथ ही साथ ये पॉजिटिव वाले को भी दे सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। यानी कि जिसका Blood Group पॉजिटिव में है वो ब्लड ले सकता है पॉजिटिव वाले व्यक्ति से भी और निगेटिव वाले व्यक्ति से भी। यानी कि जिसका Blood Group पॉजिटिव है वह पॉजिटिव वाले व्यक्ति से भी ले लेगा और निगेटिव वाले व्यक्ति से भी ले लेगा। जैसे किसी का Blood Group ए पॉजिटिव है, किसी का Blood Group ए पॉजिटिव है तो वह ए पॉजिटिव से भी ले सकता है, ए निगेटिव से भी ले सकता है, और ए वाला तो ओ से भी ले लेगा। तो यह ए पॉजिटिव का व्यक्ति ओ पॉजिटिव से भी ले सकता है और ओ निगेटिव से भी ले सकता है। क्या बात समझ में आ रही है? लेकिन किसी का Blood Group अगर है ए निगेटिव, किसी का Blood Group है ए निगेटिव, वो किससे ले सकता है? वह जब भी लेगा निगेटिव वाले से ही लेगा। निगेटिव वाला व्यक्ति पॉजिटिव वाले व्यक्ति से ब्लड नहीं ले सकता है। अगर ले लेगा तो उसका जो बच्चा जन्म लेता है, पहला बच्चा में तो दिक्कत नहीं आएगा, दूसरा बच्चा में दिक्कत आ जाता है, दूसरा बच्चा को मरने का चांस रहता है। इसका एक अलग कॉन्सेप्ट होता है जो कि अभी हम लोग को पढ़ने के लिए है नहीं, ये भी नहीं है पढ़ने के लिए, बस थोड़ा सा बताते हैं हल्का फुल्का। जब भी Blood Group किसी को पता रहता है अपना, तो उसमें पॉजिटिव निगेटिव में आता है। जैसे कि मेरा ए पॉजिटिव है, कोई Blood Group जांच कराएगा तो उसका जो भी आए ए बी, ए बी या ओ, साथ साथ पॉजिटिव निगेटिव रहता है। हर Blood Group में दो चीज है, जैसे किसी का Blood Group ए है तो ए Blood Group का व्यक्ति दुनिया में दो तरह का होगा, ए पॉजिटिव ए निगेटिव। इसी तरह बी वाला B positive B negative, A B वाला A B positive A B negative, O वाला ओ पॉजिटिव ओ निगेटिव। हर Blood Group में दो दो टाइप आते हैं, जैसे बोलते हैं टोटल चार blood group, A B, A B और ओ, तो सबका फिर दो दो, पॉजिटिव निगेटिव पॉजिटिव निगेटिव सब में निकलेगा। कुल मिलाकर के आठ प्रकार का Blood Group वाला व्यक्ति जनरली होता है। तो पॉजिटिव वाला व्यक्ति पॉजिटिव से भी ले सकता है, निगेटिव से भी खून ले सकता है, और निगेटिव वाला व्यक्ति सिर्फ निगेटिव से ले सकता है। तो अगर हम बात करते हैं कि जैसे किसी का Blood Group है ए निगेटिव, किसी का Blood Group है ए निगेटिव, वो किससे किससे खून ले सकता है? वह ए निगेटिव से खून ले लेगा और ओ निगेटिव से खून ले लेगा, और वो पॉजिटिव वाले से नहीं ले सकता है, है ना। इसलिए जिसका Blood Group निगेटिव में रहता है उसको अपना निगेटिव वाला आदमी ढूंढ के रखना चाहिए कि जरूरत पड़ने पर उसको निगेटिव वाला आदमी उसको खून दे सकता है। निगेटिव वाला व्यक्ति इससे कम होता है, है ना। सबसे ज्यादा तो पॉजिटिव वाला व्यक्ति होगा, निगेटिव वाला व्यक्ति कम होता है। तो जिसका Blood Group निगेटिव में है उसको अपने जैसा Blood Group वाला निगेटिव वाला व्यक्ति को ढूंढ के रखना चाहिए कि कभी जरूरत पड़ गया अगर खून का तो निगेटिव वाला व्यक्ति उसको खून दे सकता है, पॉजिटिव वाला का खून नहीं चढ़ाया जाएगा उसको, ठीक है ना। इस चीज को थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो अब इस आधार पर बताना है, जैसे हम बोले इधर, जैसे हम बोले कि Blood Group ओ वाले व्यक्ति को हम क्या बोले, यूनिवर्सल डोनर, सबको खून देने वाला। तो रियल में Blood Group ओ निगेटिव जो होता है ना, यहां पर हम निगेटिव डाल देते हैं। अब अब हम यहां पर निगेटिव डाल देते हैं। Blood Group ओ निगेटिव जो होता है वो यूनिवर्सल डोनर होता है, सबको खून दे पाएगा। जो Blood Group ओ पॉजिटिव होगा ना, वो सारे Blood Group को देगा, लेकिन कि सब पॉजिटिव वाले को ही देगा। और जो ओ निगेटिव वाला Blood Group वाला व्यक्ति होगा वो सबको दे देगा, हर Blood Group पॉजिटिव निगेटिव सबको दे पाएगा। इसलिए रियल में Blood Group ओ निगेटिव जो होता है ये यूनिवर्सल डोनर होता है। और ए बी पॉजिटिव जो होगा, एबी पॉजिटिव, एबी पॉजिटिव जो होता है वो होता है यूनिवर्सल एक्सेप्टर। ये खून जो पॉजिटिव वाला जो व्यक्ति होता है, जो पॉजिटिव वाला व्यक्ति होता है वह पॉजिटिव से भी ले सकता है, निगेटिव से भी ले सकता है। इसलिए पॉजिटिव वाला व्यक्ति ही यूनिवर्सल एक्सेप्टर हो सकता है। जैसे बोलते हैं एबी Blood Group का व्यक्ति यूनिवर्सल एक्सेप्टर है, तो एबी पॉजिटिव वाला व्यक्ति यूनिवर्सल एक्सेप्टर होगा। ये पॉजिटिव वाले से तो ले ही लेगा, निगेटिव वाले से भी खून ले सकता है, है ना, सबसे खून ले सकता है। इसलिए याद रखिएगा Blood Group ओ निगेटिव वाला यूनिवर्सल डोनर होता है और एबी पॉजिटिव वाला यूनिवर्सल एक्सेप्टर होता है।
ठीक है, इतना बात समझ में आया। Blood group की संख्या का जो क्रम होता है, Blood group की संख्या का क्रम जरा सा लिखें हम यहां, तो दुनिया में सबसे ज्यादा ओ Blood group का व्यक्ति मिलता है, इसके बाद बी Blood group का व्यक्ति है, इसके बाद ए Blood group का व्यक्ति है और सबसे कम ए बी Blood group का व्यक्ति होता है। कुछ साल पहले तक दो नंबर पे आ रहा था Blood group ए का व्यक्ति, हालांकि ए और बी में बड़ी कम का अंतर है। अगर पुराना किताब वगैरह सब मिले तो उसमें Blood group ए वाला व्यक्ति यहां पर आएगा ओ के बाद, लेकिन अभी लेटेस्ट जो जानकारी है उसके अनुसार ज्यादा हो चुका है बी Blood group का व्यक्ति, ए वाला तीसरे नंबर पे चला गया और सबसे कम होता है ए बी, और ए बी में भी सबसे कम होता है ए बी नेगेटिव। तो जो सबसे कम पाया जाने वाला Blood group वाला जो व्यक्ति है वो है ए बी नेगेटिव। बहुत सारे लोगों में से कोई एक हो सकता है, है ना, लाखों में एक हो सकता है। ठीक है।